नमस्कार दोस्तों, tech gavit में आपका फिर से स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे हम अपने smartphone से यानी मोबाइल से कि किस तरह से अपने youtube channel को verify करते हैं। ऐसा नहीं है कि हम पीसी या लैपटॉप से ही अपने youtube channel को verify कर सकेंगे, हम अपने smartphone से भी youtube channel को verify कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रैक्टिकल दिखाने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से हम अपनी youtube channel को मोबाइल से verify करते हैं। तो चलिए अब हम मोबाइल के स्क्रीन पर चलते हैं और पूरा प्रैक्टिकल करते हैं।
सो गाइस, तो हम यहाँ पर मोबाइल के स्क्रीन पर आ चुके हैं और हम सबसे पहले यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। तो मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ और इस सर्च बार में हमें सर्च करना है studio dot YouTube dot com, ठीक है, ये सर्च करना है। ये सर्च करने के बाद, अ, आपके पास कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जात-, जाता है। और अब हमें क्या करना है, ये जो ऊपर थ्री डॉट की लाइन दिख रही है, ठीक है, ये थ्री डॉट की लाइन दिख रही है, यहाँ पर हमें क्लिक करना होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करके नीचे जाना है और ये जो डेस्कटॉप मोड का ऑप्शन मिलता है, ठीक है, यहाँ पर इसको अन-, यहाँ पर चेक कर देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। तो ये देख सकते हैं, ये अब हमारा जो मोबाइल वर्जन था उसमें से डेस्कटॉप मोड पर आ चुका है। तो ये कंप्यूटर जैसा ही यहाँ पर सिस्टम अब काम करेगा, ठीक है। ये इंटरफेस सारे, अ, कंप्यूटर जैसे ही रहेंगे। बाद में क्या करना है, ये जो यहाँ पर स्टूडियो, यूट्यूब स्टूडियो दिख रहा है, यहाँ पर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद हमारे पास फिर से एक नया पेज आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये नया पेज आ चुका, तो ये मेरी चैनल का पेज आ चुका, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, तो नीचे जाना है, ठीक है। सबसे नीचे यानी हमें कहाँ पर देखना है, यहाँ पर आप देख रहे हैं सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर जाना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद अब हमें यहाँ पर चैनल पर क्लिक करना होगा, ठीक है। चैनल पर क्लिक करने के बाद ये जो ऑप्शन मिल रहा है फैक्टर्स एलिजिबल, यहाँ पर जाना है। इस पर मैं क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन मिल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये डिफ़ॉल्ट फैक्टर इनेबल है, लेकिन ये factors the request phone verification, ये हमें verify करना ही होगा, ठीक है। तो फर्स्ट जो वीडियो, वीडियो दिखाए थे मैं वो मैंने डेस्कटॉप में ही करी थी, लैपटॉप में करके दिखाई थी। अब मैं यहाँ पर लाइव मोबाइल फ़ोन से करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो अभी इसको क्या करना है, ये जो एलिजिबल है इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर verify phone number, इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करते ही हमारे पास नया पेज आ जाएगा। तो यहाँ पर क्रोम पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। क्रोम पर, पर क्लिक करने के बाद हमारे पास फिर से नया पेज आ जाता है। तो ये रहा हमारा पेज, ठीक है। अभी यहाँ पर क्या करना है कि ये जो सबसे पहले आप ये पढ़ लीजिए, ठीक है।
तो फ़ोन वेरिफिकेशन स्टेप वन, ठीक है, यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, मैं जैसे जैसे आपको बता रहा हूँ वैसे वैसे आप कर लीजिए। ये जो पहला नंबर पर है text me the verification code, यही रहने दीजिए। तो यहाँ पर हमें कंट्री सिलेक्ट करना है, यहाँ पर नीचे कंट्री सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैं इंडिया में रहता हूँ, मतलब मैं यहाँ पर इंडिया ही सिलेक्ट करूँगा। अगर आपकी जो भी कंट्री हो वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करें, ठीक है। बाद में नीचे देखना है कि यहाँ पर ये जो आ, नंबर दिख रहा है इस पर हमें अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। तो मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर डालूँगा और मोबाइल नंबर डाल के गेट कोड पर जब क्लिक करूँगा तो मेरे पास एक एसएमएस आएगा, सिक्स डिजिट का कोड आएगा, वो हमें कोड से verify करना है। तो तो जल्दी से जल्दी मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देता हूँ और गेट कोड पर क्लिक कर दूँगा। यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल दिया और अभी ये गेट कोड पर मैं क्लिक कर दूँगा। तो यहाँ पर गेट कोड पर क्लिक करा और गेट कोड पर क्लिक करते ही मेरे पास दूसरा स्टेप आ जाता है, ठीक है। दूसरा स्टेप आ चुका है, तो यहाँ पर देख सकते हैं step two, phone verification step two, ये दूसरा पेज आ चुका है। अभी मैं यहाँ पर जो मेरे पास अभी अभी मैसेज आया है इसमें से सिक्स डिजिट का कोड मैं यहाँ पर डालने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर कोड देख लेता हूँ। सो गाइस, तो मैंने आपके साथ यहाँ पर लाइव करके दिखाया कि जो मैंने मोबाइल नंबर डाला था उस मोबाइल नंबर पर ये कोड आया है, ठीक है, double seven zero eight eighteen ये कोड आया। अब मैं क्या करूँगा, इसको सबमिट कर दूंगा, ठीक है। तो सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ। सबमिट पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर phone number verified हो चुका है, ठीक है, phone number verify हो चुका है। अब मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कि कैसे मैं यहाँ पर थंबनेल लगाता हूँ, ठीक है। ये अभी बैक कर लेता हूँ। गाइस, तो मैं फिर से यहाँ पर मोबाइल के स्क्रीन पर आ चुका हूँ और यहाँ पर मैं वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेता हूँ। वाई टी स्टूडियो ओपन करने के बाद यहाँ पर ये जो मैंने जितने भी वीडियोस डाले हैं इसमें से एक भी मैंने थंबनेल नहीं लगाया क्योंकि verify नहीं किया रहा था तो इसलिए थंबनेल नहीं लगता, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ, एक वीडियो पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर लाइव थंबनेल लगा के दिखाता हूँ। ये यहाँ पर ये यहाँ पर थंबनेल लगाया हुआ नहीं है, तो अब मैं आपको थंबनेल लगा के दिखाता हूँ, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है कि यहाँ पर ये जो पेंसिल का आइकॉन दिख रहा है इस पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर पेंसिल के आइकॉन पर क्लिक कर लूँगा। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पर मेरे पास कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने सारा डिटेल डाला हुआ है, टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन, लेकिन हमें यहाँ पर एक पेंसिल का आइकॉन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करते ही मेरे पास कुछ इस तरह से ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पर ये जो कस्टम थंबनेल का ऑप्शन मिलता है इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। सो गाइस, तो यहाँ पर मैं गैलरी में आ चुका हूँ और यहाँ पर मैं एक थंबनेल सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये मेरे पास एक सिंपल थंबनेल है, ठीक है। ये मैंने एडिट नहीं करा है, लेकिन मैं आपको एक एग्जाम्पल के लिए दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर ये चेंज हो जाएगा, ठीक है। ये मैंने सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पर सिलेक्ट पर क्लिक कर देता हूँ और सेव पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। गाइस, तो देख सकते हैं यहाँ पर एडिट सेव हो चुका, ठीक है। तो यहाँ पर थंबनेल लग चुका है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कि हमने किस तरह से प्रोसेस करा और थंबनेल को एनेबल करा, ठीक। इस तरह से आप भी अपने youtube channel को verify करेंगे और बाद में आप थंबनेल लगा सकते हैं।
तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरह से हम youtube channel को मोबाइल से verify करते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना है, दोस्तों को शेयर करना है और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप ऐसी ही इंफॉर्मेशन वाली वीडियोस चाहते हैं तो। और एक बात बताना चाहूँगा तो दोस्तों अगर आप फ्री में यूट्यूब कोर्स सीखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में सारी वीडियोस लगाई हुई है, वहाँ पर जाके आप सारे वीडियो देख लीजिए। आप बहुत ही आसानी से youtube channel बना सकते हैं और वीडियो अपलोड कर सकते हैं और यूट्यूब से पैसा कमा सकते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो ऐसी ही इंफॉर्मेशन वीडियो के साथ मिलने वाले हैं। जय हिंद।